Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में हम ग्रुपिंग ऑफ आइडेंटिकल इमेज के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो रेलवे के पहले के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। ये प्रैक्टिस सेट थ्री है। अगर आपने फर्स्ट टू प्रैक्टिस सेट नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से देख सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ग्रुपिंग ऑफ आइडेंटिकल इमेज में हम आइडेंटिकल इमेज की दो दो या तीन तीन के ग्रुप बनाते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। ठीक है, अब फर्स्ट क्वेश्चन में आप देख सकते हो यहाँ पे नौ फिगर दिए गए हैं और ऑप्शन से पता चलता है कि तीन तीन के तीन ग्रुप बनाने हैं। ठीक है, अब ए ऑप्शन में जितने भी नौ के नौ फिगर हैं आप देख सकते हो, एक फिगर के अंदर दूसरा फिगर है। जैसे कि फर्स्ट में जो है एक स्क्वायर के अंदर ट्रायंगल बनी हुई है, दूसरे में ट्रायंगल के अंदर चतुर्भुज बनी हुई है, तीसरे में सर्कल के अंदर सर्कल है। तो ग्रुपिंग कैसे करनी है? कोई एक ऐसी चीज़ जो जिसके आधार पे सब दो तीन फिगर में सेम चीज़ हो। जैसे कि अगर मैं लाइनों के आधार पे करूं तो ये वर्टिकल हॉरिजॉन्टल, चौथे में देखिए वर्टिकल हॉरिजॉन्टल और आठवें में देखिए वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल, तो तीन पाँच आठ का एक ग्रुप बन गया। तो तीन चार आठ का एक ग्रुप बन गया, तीन चार आठ ए में है, तीन चार आठ ए में है, तो ऑप्शन बी और सी तो हमारा गलत हो गया। अब इस इस तरह की लाइनों के आधार पे ग्रुपिंग करते हैं, एक पाँच और सात, एक पाँच और सात जो है हमारा ए ऑप्शन में है, तो डी भी गलत है। Option A is the right answer. Next question करते हैं। फर्स्ट फिगर दो लाइन से बना हुआ है, दूसरा फिगर भी दो लाइन से है, तीसरा भी दो लाइन से है, तो एक दो तीन पहले में और दूसरे में है, तो सी और डी तो हमारा गलत हो गया। अब चौथा फिगर देखिए, एक दो तीन, तीन लाइनों से मिलके बना है, एक दो तीन ये भी तीन लाइनों से, एक दो तीन छठा भी तीन लाइनों से, तो चार पाँच छः का ग्रुप बी में है, तो ए भी गलत, option B is the right answer. Next question में देख सकते हो आप सात फिगर दिए गए हैं और ऑप्शन से पता चलता है कि एक ग्रुप तीन फिगर का बनाना है और दो ग्रुप दो दो के बनाने हैं। तो आप दूसरे फिगर को देखिए, सर्कल के अंदर छोटा सर्कल है, चौथे को देखिए स्क्वायर के अंदर छोटा स्क्वायर है और पांचवें को देखिए ट्रायंगल के अंदर छोटी ट्रायंगल है। तो दो चार और पाँच का ग्रुप बनता है, दो चार और पाँच ए में है, दो चार पाँच बी और डी में भी है, तो ए सी और डी में है, बी हमारा गलत है। ठीक है ना। आप देखिए छः और सात को सर्कल को चार भागों में बांटा गया है बराबर के, और स्क्वायर को चार भागों में बांटा गया है, तो छः और सात का एक ग्रुप बनता है, तो option A is the right answer, C और डी गलत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में हम ग्रुपिंग करेंगे, कोई आकृति ऊपर से ढकी हुई है, मतलब पांचवा फिगर आप देखिए और आठवां देखिए और नौवां, ठीक है ना, ऊपर से किसी ढक्कन से ढकी हुई है, पांचवा आठवां नौवां, पाँच आठ नौ, पाँच आठ नौ ए में है, पाँच आठ नौ बी में है, सॉरी बी में नहीं है, बी तो गलत हो गया, सी में है और डी भी गलत हो गया, ठीक है। इसके बाद देखिए कोई ऐसा बर्तन जिसमें कुछ भरा जा सकता है, ये एक बॉल टाइप का है, चौथा एक बीकर है और सातवां क्या एक बाल्टी है। दो चार सात, दो चार सात सी में है, तो ए ऑप्शन भी गलत हो गया, तो option C is the right answer. Next question है, ग्रुपिंग हम करते हैं, एक आकृति के अंदर स्ट्रेट लाइन लगी हुई है, ठीक है, तो तीन में लगी हुई है, छः में लगी हुई है और नौ में लगी हुई है, ठीक है ना। स्ट्रेट लाइन अंदर देख सकते हो, हेक्सागन के अंदर ऐसे, हेक्सागन के अंदर ऐसे लाइनें लगी हुई है, स्ट्रेट लाइन, ठीक है। और छः और तीन में तो आप देख, देख पा रहे होंगे, तो तीन छः नौ का ग्रुप देखिए, तीन छः नौ, तीन छः नौ, तो सी और डी तो हमारे गलत हो गई। उसके बाद देखिए सर्कल और ट्रायंगल का फिगर, फर्स्ट भी सर्कल और ट्रायंगल है, पांचवें में सर्कल और ट्रायंगल है और आठवें में सर्कल और ट्रायंगल है। एक पाँच आठ, एक पाँच आठ सिर्फ बी में है, तो ए भी गलत हो गया, option B is the right answer. Next question करते हैं, आकृति के ऊपर लाइनें लगाई गई है, जैसा कि फर्स्ट में है सेम आठवें और नौवें में है, ठीक है ना। तो एक छः नौ, एक छः नौ बी में एक छः नौ, सी डी में भी एक छः नौ, तो सी हमारा गलत है। उसके बाद आप देखिए तीन पाँच और आठ का एक ग्रुप बनता है, तीन पाँच आठ, तो तीन पाँच आठ देखिए किसमें है, तीन पाँच आठ ए में है, तो बी और डी तो गलत है हमारा, तो option A is the right answer. Next question है, डॉट के आधार पे हम ग्रुपिंग करते हैं, दो टू ब्लैक डॉट, यहाँ पर भी दो ब्लैक डॉट हैं, यहाँ पर भी, तो एक दो आठ, एक दो आठ जो है बी और डी में है, तो ए और सी तो गलत हो गए, ठीक है ना। अब देखिए आकृति को चार बराबर भागों में बांटा गया है, तीसरे में, पांचवें में, छठे में, तीन पाँच छः, तीन पाँच छः डी में है, तो बी भी गलत, तो डी हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंगल आकृति, जैसे कि ये चतुर्भुज है, आयत है, ये वर्ग है और ये ट्रायंगल है, ठीक है ना। तो एक पाँच नौ, एक पाँच नौ तीसरे में है और दूसरे में है, तो पहला और चौथा तो गलत हो गया, ठीक है। उसके बाद आकृति को चार भागों में बांटा गया है, चौथे में, सातवें में और आठवें में, चार सात आठ, चार सात आठ, देखिए किसमें, किसमें है ये चार सात आठ, कोई ऑप्शन है तो नहीं है तो मिस प्रिंटिंग हुई होगी कोई, लिख देते हैं एक पाँच नौ चार सात और आठ, ठीक है ना, इसका एक ग्रुप है। और कोई आकृति जिसके ऊपर ऐसे शेप बनी हुई है, दूसरे तीसरे और छठे में दो तीन छः, तीसरा ग्रुप होगा दो तीन छः, तो ये हमारे आंसर रहेंगे। Thank you.